Hello and welcome back to my channel Anurag law classes. और आज हमारा सिक्स्थ लेक्चर है प्रोडक्ट लेआउट का और हम पढ़ रहे हैं ऑपरेशन मैनेजमेंट। इसमें हमारा सिक्स्थ सिक्स्थ लेक्चर आ गया है और आज हम पढ़ेंगे प्रोडक्ट लेआउट, जिसको कि लाइन लेआउट भी कहा जाता है। तो लाइन लेआउट में क्या होता है, इसमें एक लाइन में होते हैं सब ऐसे, इसमें एक इसमें एक लाइन में होता है सारे के सारे। अब इसमें पहला जो होता है कि इसमें मशीन और वर्क स्टेशन को एक सीक्वेंस में एक सीक्वेंस में और कंटिन्यूस फ्लो में लगा दिया जाता है, जिससे कि मटेरियल और प्रोडक्शन मटेरियल और प्रोडक्शन जो है, मटेरियल प्रोडक्शन का भी एक सीक्वेंस बनाया जाता है और उसी सीक्वेंस के हिसाब से जो है मशीनरीज को भी अरेंज किया जाता है या वर्क स्टेशन को भी अरेंज किया जाता है उसी सीक्वेंस में। सेकंड आता है कि ये असेंबली लाइंस के लिए बहुत ज़्यादा सूटेड होता है, जहाँ पे कि प्रोडक्ट की एक प्री डिटरमाइंड पाथ होती है। थर्ड आता है कि जो भी वर्क स्टेशन होता है वो एक स्पेसिफिक टास्क करता है अपनी असेंबली प्रोसेस में। फोर्थ पॉइंट आता है कि मटेरियल जितने भी होते हैं वो स्ट्रेट लाइन में फ़्लो करते हैं एक स्टेशन से लेके दूसरे स्टेशन तक। लास्ट आता है कि आइडियल होता है मास प्रोडक्शन के लिए, जहाँ पे कि एक स्टैंडर्डाइज प्रोडक्ट का प्रोडक्शन होता है। अब इसकी मेरिट्स पढ़ लेते हैं तो ये हाई एफिशिएंसी होता है, इसका मतलब है कि ये ऑप्टिमाइज़ करता है वर्क फ्लो को और ये रिड्यूस करता है मटेरियल के हैंडलिंग टाइम को। नेक्स्ट इसमें आता है रिड्यूस डब्ल्यू I P, तो इसमें मिनिमाइज़ कर देता है ये वर्क इन प्रोग्रेस को, क्योंकि वर्क इन प्रोग्रेस इन्वेंट्री को, क्योंकि इसमें कंटिन्यूस फ्लो होता है प्रोडक्शन का। थर्ड आता है लोअर लेबर कॉस्ट, इसमें जो है लेबर की, इसमें जो है लेस स्किल्ड लेबर की रिक्वायरमेंट होती है, क्योंकि इसमें जो भी टास्क होते हैं वो रिपीटेटिव होते हैं। फोर्थ पॉइंट आता है इसमें फास्टर थ्रूपुट, तो इसमें शॉर्टर लीड टाइम होते हैं, जो कि फास्टर प्रोडक्शन साइकिल को, जो कि फास्टर, जिससे कि फास्टर हो जाती है प्रोडक्शन साइकिल। फिफ्थ आता है स्पेस यूटिलाइजेशन, तो इसमें मैक्सिमम जो है यूज़ किया जाता है फ्लोर के स्पेस स्पेस का, और इसमें कॉम्पैक्ट लेआउट बनाया जाता है, क्योंकि इसका कॉम्पैक्ट लेआउट होता है, इसकी वजह से पूरा जो फ्लोर का स्पेस है उसे मैक्सिमाइज मैक्सिमाइज किया जाता है। अब इसकी डीमेरिट्स पढ़ लेते हैं, तो पहली डीमेरिट है लैक ऑफ फ्लेक्सिबिलिटी। तो इसकी पहली डीमेरिट है लैक ऑफ फ्लेक्सिबिलिटी। ये बहुत ही डिफ़िकल्ट होती है क्योंकि ये डिफ़िकल्ट होती है चेंजेस चेंजेस को अकोमोडेट करने में प्रोडक्ट के डिज़ाइन में और प्रोडक्शन की प्रोसेस में, क्योंकि ये प्रोडक्शन की प्रोसेस और प्रोडक्शन के डिज़ाइन को बदल नहीं सकते हैं। इसकी वजह से लैक ऑफ फ्लेक्सिबिलिटी हो जाती है। सेकंड आता है इक्विपमेंट डिपेंडेंस। इसमें जो है प्रोडक्शन स्टॉप हो जाता है अगर एक मशीनरी ख़राब हो जाती है या फिर स्लो हो जाती है, उससे पूरा प्रोडक्शन जो है स्टॉप हो जाता है। थर्ड आता है मोनोटोनी। इसमें जो है रिपीटेटिव टास्क होते हैं जो कि एम्प्लॉय के मोराल को बहुत ज़्यादा डिक्रीज़ कर देते हैं और मोटिवेशन को भी डिक्रीज़ कर देते हैं। फोर्थ आता है इसमें हाई इनिशियल इन्वेस्टमेंट। तो ये जो है इसमें इसमें जो है बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट प्रोडक्ट लेआउट में बहुत ज़्यादा हाई इनिशियल इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत होती है, क्योंकि इसमें स्पेशलाइज्ड इक्विपमेंट और मशीनरी का यूज़ किया जाता है। फिफ्थ है इसमें बैलेंसिंग इशू। बैलेंसिंग इशू में बताया गया है कि जो डिफ़िकल्ट इसमें बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी होती है बैलेंसिंग करने में प्रोडक्शन के रेट को प्रोडक्शन के रेट को डिफरेंट वर्क स्टेशन पे। अगर आप मेरी वीडियो यहाँ तक देख रहे हैं तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you.